बेबाक अंदाज, बेखौफ जुबां, Mewat Aaj Tak.
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुष्का राय और आप देख रहे हैं मेवात आज तक। चलिए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबर पर। हसन खां मेवाती व दिगर राजाओं ने मिलकर पानीपत के मुकाम पर Babar से हुए मुकाबले में राजा हसन खां के पिता अलावल खां शहीद हो गए। पानीपत की विजय के बाद Babar ने दिल्ली और आगरा पर तो अपना अधिकार जरूर कर लिया, लेकिन भारत सम्राट बनने के लिए उसे महाराणा संग्राम सिंह मेवाड़ और हसन खां मेवात Babar के लिए कड़ी चुनौती के रूप में सामने खड़े थे। Babar ने हसन खां मेवाती को अपने साथ मिलाने के लिए उन्हें इस्लाम का वास्ता दिया तथा एक लड़ाई में बंधक बनाए गए राजा हसन खां के पुत्र को बिना शर्त छोड़ दिया गया, लेकिन राजा हसन खां की देशभक्ति के सामने धर्म का वास्ता काम नहीं आया। 16 मार्च 527 को राजा हसन खान ने राणा सांगा के साथ मिलकर खानवा के मैदान में Babar की सेना दोनों जमकर लड़े। अचानक एक तीर राणा सांगा के सर पर आ लगा और वह हाथी के औहदे से नीचे गिर पड़े, जिसके बाद सेना के पैर उखड़ने लगे तो सेनापति का झंडा खुद राजा हसन खां मेवाती ने संभाल लिया और Babar सेना को ललकारते हुए उन पर जोरदार हमला बोल दिया। राजा हसन खां मेवाती के 12,000 घुड़सवार सिपाही Babar की सेना पर टूट पड़े। इसी दौरान एक तोप का गोला राजा हसन खां मेवाती के सीने पर आ लगा और इसके बाद आखिरी मेवाती राजा का हमेशा के लिए 17 मार्च 1527 को अंत हो गया। शहीद राजा हसन खां के मृत शरीर को उसके पुत्र ताहिर खान, नजदीकी रिश्तेदार जमाल खां और फतेह जंग खानजादा लेकर आए। उसके बाद राजा हसन खान के पार्थिव शरीर को अलवर शहर के उत्तर में सुपुर्द खाक किया गया। यहाँ पर राजा हसन खां के नाम पर एक यादगार छतरी बनाई गई थी, लेकिन देश के सबसे बुरे दौर सन 1947 में उपद्रवियों ने इस महान स्वतंत्रता सेनानी राजा हसन खां की यादगार छतरी को भी नष्ट कर दिया, जो कि सरासर गलत था। और आज भी दुख की बात यह है कि हिंदुस्तान के सबसे पिछड़े जिले में शुमार है राजा हसन खां मेवाती का यह Mewat इलाका। आपकी जानकारी के लिए बता दें, मेवाती मुसलमानों ने हमेशा हबबुल वतनी का पैगाम दिया है। 15वीं शताब्दी में हिंदू औसर समाज और हिंदू राजाओं का साथ दिया था और Babar के लाख जागीरों को ठुकराया और Babar से लड़ते लड़ते 12,000 मेवाती मुस्लिम घुड़सवार राजस्थान का नवा के मैदान में शहीद हो गए। भारत के इतिहास में इससे बड़ा बलिदान कोई और नहीं है। हुकूमत हिंदुस्तान को इन मेवाती मुसलमानों की कदर करनी चाहिए, क्योंकि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने भी इस मेव कौम को मार्शल कौम तथा हिंदुस्तान की रीढ़ की हड्डी कहकर पुकारा। मैं हूं आपके साथ अनुष्का राय। आप सुन रहे थे राजा हसन खां मेवाती और मेव कौम का इतिहास। मेवात आज तक के लिए हरियाणा Mewat से अरशद बिसरू की विशेष रिपोर्ट।
प्यारे दोस्तों, यदि आप हमारी इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यदि इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा दीजिए। तो दोस्तों फिलहाल इतना ही, फिर लेकर हाजिर होंगे देश और दुनिया से जुड़ी ताज़ा तरीन खबरें। तब तक आप बने रहिए सिर्फ और सिर्फ मेवात आज तक के साथ।